भारत में ईवी सब काफ़ी ट्रेंडिंग है और एक ऐसी ही ईवी स्टोरी कवर करने के लिए आज हम निकले हैं। हम जा रहे हैं आज Maharastra के Takali Haji. Takali Haji पुणे से कुछ 80 किलोमीटर दूर है और यहाँ पे हम मिलने वाले हैं Mr Dilip से। Mr Dilip ने Bajaj Maxima E tech series के 10 electric three wheeler एक साथ खरीदे। अब दिलीप जी का दिनचर्या काफी अलग है। एक तो वो सेल्फ सस्टेन्ड है, मतलब सारे काम खुद करने में भरोसा रखते हैं। दूसरी बात, उनको काम की बहुत ज्यादा नॉलेज है, जिस कारण से वो अपने बिजनेस के लिए राइट डिसीजंस ले पाते हैं और राइट डिसीजंस के कारण ना सिर्फ उनकी Family happy है और उनका बिजनेस मॉडल भी काफी सस्टेनेबल है। तो चलिए चलते हैं आज हम Maharastra के Takali Haji Mr Dilip के पास और जानते हैं किस तरह से उन्होंने फॉसिल फ्यूल की डिपेंडेंसी कम करके एक इन्वायरमेंटल इंपैक्ट किया है। साथ ही साथ बिजनेस के लिए लोअर ऑपरेटिंग कॉस्ट लेके आए हैं। ईवीज के इंटरेस्टिंग फीचर जैसे कि रीजनरेटिव ब्रेकिंग, इंप्रूव्ड परफॉर्मेंस और लॉन्ग टर्म सेविंग को उन्होंने अपने बिजनेस का हिस्सा बनाया। दिलीप जी सारे बिजनेस की मॉनिटरिंग खुद करते हैं, गाड़ियां चलाते हैं, मशीन्स चेक करते हैं और वो जानते हैं कि बिजनेस को कैसे profitable बनाना है। उन्होंने जीरो से हीरो बनने का सफर खुद तय किया है। और चलिए जानते हैं उनका इंटरेस्टिंग सा ये Bajaj Maxima E tech वाला ईवी स्टोरी।
दोस्तों आज हमारे साथ बहुत ही ज़्यादा खास मेहमान है। बेसिकली हम आज एक ईवी का रिव्यू कर रहे हैं, ईवी थ्री व्हीलर का रिव्यू कर रहे थे और उसके साथ में हमने सोचा कि कस्टमर बाइट्स ली जाए, कस्टमर टेस्टिमोनियल लिया जाए और पूछा जाए जिन्होंने बजाज की मैक्सिमा ई टेक लिया हुआ है कि यार ये जो गाड़ी है वो कैसा चल रहा है और क्या इसका फीडबैक है। तो जो इसको यूज़ कर रहे हैं उनसे ज़्यादा बेहतर कोई नहीं बता सकता। और एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नहीं, पूरे के पूरे दस के दस मैक्सिमा लिए हुए हैं। तो आज हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान है। तो sir welcome to behind the wheels. Sir आपका नाम बताइए और आपके बारे में थोड़ा बताइए।
दिलीप नाथू सोदक, मुक्काम पोस्ट Takali Haji, तालुका शिरूर, जिल्हा पुणे।
अच्छा, तो दिलीप जी Takali Haji से हमारे साथ हैं। और सर आपने कितने Bajaj Maxima लिए हुए हैं इलेक्ट्रिक वाले?
दस द, दस गाड़ी लिया पूरा।
द, दस गाड़ी पूरा लिया हुआ, एक साथ लिया सर सारा का सारा गाड़ी?
दस। नहीं, पहला पाँच लिया, जब पाँच छः दिन के बाद पाँच लिया।
अच्छा, मतलब आपको अच्छा लगा तो आपने ले लिया।
हो, अच्छा अच्छा लिया।
तो सर आपको अभी तक जो गाड़ी है आपके इलेक्ट्रिक वाला गाड़ी जब बजाज लिया तो बजाज आपको मतलब इलेक्ट्रिक वाला क्यों लिया?
इलेक्ट्रिक वाला मैं पहला महिंद्रा पिकअप वापरता था। मेरे को महिंद्रा पिकअप में सुबह और शाम के लिए दूध गोळा करने के लिए कम से कम है ना एक म्हणजे बारह तेरह लीटर डीजल जाता था। मैं कम से कम मेरे को हज़ार ग्यारह सौ बारह सौ रुपये का डीजल जाता था एक गाड़ी में।
हम्म हम्म हम्म
तो ये ये मेरा डीजल बच गया। एक गाड़ी का बारह लीटर पकड़ो तो दस गाड़ी का एक सौ बीस लीटर दूध, एक सौ बीस लीटर डीजल मेरा बच गया एक दिन का।
हम्म हम्म हाँ हाँ हाँ
मैं कम से कम मेरा दस बारह हज़ार रुपया तो दिन का बच गया।
हम्म
और गाड़ी में मेंटेनेंस भी कुछ नहीं ना, पिकअप में मेंटेनेंस आता था।
हाँ
ड्राइवर कैसा रहता है, इधर हमारा क्या खेती में गाड़ी जाता था, हर किसान के घर में गाड़ी जाता है ना, वो गचकी में पाटा बेटा तोड़ता था। तो इसमें आपने बजाज में तो कुछ पाटा नहीं दिया है, इसके वजह से तो उनको कुछ मेंटेनेंस नहीं।
हाँ हाँ।
अभी मैं दो अढ़ाई महीना हो गया तो मेरे को एक रुपये भी मेंटेनेंस नहीं आ गया ना।
हर मेरे पिकअप को तो मेंटेनेंस लगता था, इसकी वजह से मेरा बहुत पैसा बच गया है।
हम्म। आ, तो बेसिकली ज़ीरो मेंटेनेंस गाड़ी है बट एक चीज़ आपको बता दूँ कि दिलीप जी का मिल्क कलेक्शन का काम है। तो सर आपने बिज़नेस के बारे में थोड़ा बताइए ताकि लोगों को पता चल सके कि आपका बिज़नेस क्या है।
बिजनेस मेरा बिजनेस मेरा कैसा है मालूम है क्या, हर शेतकरी के घर में जाता हूँ, पूरा दूध उनके वो दस लीटर से दो सौ लीटर तक का जो रहता है प्रत्येक किसान लोगों का, मैं घर में जाके घर पे जाके काटा करता हूँ, फैट डिग्री लगा के उनका दूध मेरे बड़ा डेयरी में लेके आता हूँ। उधर से चिल करके मैं पराग डेयरी है, उधर गोवर्धन डेयरी है, उसका उधर देवेंद्र शेठ का डेयरी, उधर दूध डालता हूँ।
हम्म।
मेरा हर दिन का कलेक्शन तीस हज़ार लीटर है।
तीस हज़ार लीटर बहुत ज़्यादा दूध होता है पर सर इसको कलेक्ट करने के लिए कितने दूर तक जाते हैं? आपकी गाड़ी बजाज कितने दूर तक ट्रैवल करती है?
आ, मेरा इधर जाने में लास्ट रूट है सत्तर किलोमीटर, जाने आने में एक सौ चालीस किलोमीटर तक मेरा का तुम बजाज गाड़ी जाता है। हो आता है इलेक्ट्रिक वाली
अच्छा एक सौ मतलब सत्तर जाता है और सत्तर आता है इलेक्ट्रिक वाला गाड़ी। सर जैसे आप गांव-गांव से कलेक्ट करते हो तो गाड़ी में गांव में जाने में कोई दिक्कत होती है, कहीं टकराता है कोई चीज़ ऐसी?
हो। को कुछ अड़चन नहीं, पार गाड़ी खेती में जाती है, कुछ अड़चन नहीं है, ड्राइवर को टेंशन नहीं, कुछ नहीं, इतना अच्छा गाड़ी।
अच्छा सर एक चीज़ और कि 170 किलोमीटर के लिए आपको रेंज मिल जाता है? मतलब 140 किलोमीटर के लिए आपको रेंज मिलता है?
हो एक सौ चालीस किलोमीटर गाड़ी जाता है, कम से कम बीस बाईस किलोमीटर शिल्लक रहता है, बचा हुआ रहता है।
अच्छा बचा हुआ रहता है बीस बाईस किलोमीटर का। अच्छा सर जैसे आपको दस गाड़ियाँ चार्जिंग में दिक्कत नहीं आता, चार्ज कैसे करते हैं आप?
चार्ज हम हमारे पास वो जो डेयरी के लिए लाइट लिया है, उनके पास हमें सब थ्री पिन लगाए है, उसमें सहजा सहजी चार्जिंग हो जाता है।
नॉर्मल थ्री पिन वाला। सर इसमें तो शायद चार्जर भी ऑन बोर्ड है, कोई अलग से आपको चार्जर लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस केबल लगा और काम हो जाता है।
हाँ थ्री पिन लगने जो कुछ अड़चन नहीं।
कितनी देर में चार्ज होता है सर आपका एक गाड़ी?
साधारणतः दो दो घंटा अढ़ाई घंटा, जिसका ज़्यादा बचा है उसको हो सब हो
अच्छा अच्छा जितना चार्ज बचा है उसके हिसाब से चार्ज हो जाता है। अच्छा सर इसमें ना छः फीट का डाला आता है पीछे की तरफ, तो आपका कितना लोड बन जाता है इसके अंदर, कितना दूध एक गाड़ी ले आती है?
हो। एक गाड़ी में हमारा है ना सात सौ लीटर दूध ले लेके आती है गाड़ी, सात सौ लीटर हो एक एक गाड़ी में कुछ
अच्छा सात सौ लीटर का दूध एक गाड़ी में आप लेके आते हैं, कोई दिक्कत नहीं। सर इसमें ना पाटा नहीं आता जैसे आपने बताया, इसमें शॉकअप आता है पीछे, तो इससे ना दूध झलकता नहीं होगा, क्योंकि दूध ऐसी चीज़ है ना जिसको आप झलका के नहीं ला सकते, तो आ, ये है कि मतलब दूध झलकता नहीं है?
पर शौक आता है। हो हो सही सही। नहीं झलकतच नहीं ना इसको, पाटा नहीं तो झलकतच नहीं, गाड़ी हिलतच नहीं।
अच्छा सर जैसे कई बार ना गाड़ी चढ़ाई पे लोगों का कहता है कि इलेक्ट्रिक गाड़ी है तो चढ़ाई नहीं चढ़ेगी, मतलब
नहीं नहीं चढ़ाई में हमने तो ऐसा ऐसा गाड़ी का ट्रायल लिया है, जिधर मोटरसाइकिल में दो सीट में गाड़ी नहीं जाता है फर्स्ट गियर में, ये गाड़ी सहजा सहजी चढ़ जाती है लोड लेके, इसका कोई सा अड़चन नहीं, कितना भी चढ़ होने दो।
हाँ। <laughs> अच्छा अच्छा मतलब चढ़ाई से कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। सर जैसे ड्राइवर के लिए मोबाइल चार्जर दिया हुआ है अंदर, है ना, मोबाइल चार्जर है और चलाने में भी कंफर्टेबल है, तो ड्राइवर अब क्या कहते हैं आपके जो चलाते हैं उनका क्या है फीडबैक?
हो, हो। ड्राइवर पहले कैसा रहता है, पिकअप चलाने का, चढ़ना उतरने में तो वो ड्राइवर थक जाता था, ये उसमें घेर डालने का, क्लच दबाने का, इस वक्त क्या रेस करेंगे देंगे तो ड्राइवर का टाइम भी बच जाता है। जिधर पिकअप में आ, एक घंटा ज़्यादा लगता था एक उसका, तो वो आधा घंटे में गाड़ी जल्दी आती है।
अच्छा
इस हमारा टाइम बच गया है, यानी ड्राइवर का भी मेहनत बच गया है।
हाँ दूध चढ़ना उतारना भी आसान है ना इसमें। आ, सर ये पूछना था कि जैसे ताकत वगैरह गाड़ी में कभी ऐसा लगा कि मतलब गाड़ी में ताकत कम है तो चढ़ाई चढ़ रहा है?
नहीं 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 अजिबात नहीं, गाड़ी को कभी भी नहीं, लोड ज़्यादा हो गया तो कभी भी ताकत कम नहीं, ऐसा कभी नहीं हो गया।
अच्छा सर एक चीज़ और बताइए कि जैसे इसमें ना कोई ऐसी चीज़ जो आपको बहुत पसंद आई हो कि जो इलेक्ट्रिक गाड़ी में बड़ी अच्छी है, तीन पहिया लेके मतलब ये अच्छा हुआ, मतलब ये काफ़ी प्रॉफिट कर रही है चीज़।
ये ये मेरा तो डीजल तो बच गया पूरा जी एक दिन का एक गाड़ी का तो हज़ार अठारह सौ रुपये का डीजल बच गया।
हाँ। हम्म।
और जो पिकअप में बड़ा गाड़ी में पाठा लगता था उसमें एक रुपया भी मेंटेनेंस नहीं।
हाँ।
अभी अढ़ाई महीना हो गया तो मेरे को एक रुपया भी मेंटेनेंस नहीं, मेरा टेंशन ही खत्म हो गया है।
सर कई बार पानी से गाड़ी गुजरती है, पानी बरसते रहता है, कोई दिक्कत समस्या?
कोई दिक्कत नहीं, पानी में हम इतने इतना पानी में गाड़ी डाल दिया, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत नहीं है। सर बजाज वारंटी देता है कुछ गाड़ी के साथ में, तो आपको भरोसा लगता है कि यार इतने साल तक तो कंपनी ने वारंटी दिया हुआ है, ऐसा कुछ?
हमको तो इतना भरोसा है, इतना गाड़ी अच्छे चलती है, कंपनी ने तीन साल का तो हमको सब गारंटी वारंटी सब दिया है। हम बोलते हैं तीन साल क्या वो छः साल भी उसमें कुछ होने वाला नहीं है।
हाँ, ये कॉन्फिडेंस आपको, ये ये कॉन्फिडेंस है।
कॉन्फिडेंस हमको आ गए।
सर जैसे सुबह सुबह आपकी गाड़ी जल्दी बिल्ड कलेक्शन के लिए निकलती है, तो हेडलाइट वगैरह जैसे गाड़ी के रहते हैं तो वो आपको जैसे ड्राइवर लोग सुबह चलाते हैं, कभी लेट नाइट शाम को भी कलेक्शन करते होंगे, तो कोई दिक्कत
कुछ अड़चन नहीं, लाइट पूरा लाइट हम हमारा शाम का संकलन रहता है ना, छः बजे छः बजे गाड़ी इधर जा, जाती है, दस बजे गाड़ी पीछे आती है, लाइट लगाओ पूरा गाड़ी एक सौ साठ डेढ़ सौ के आ, किलोमीटर जाती है, लाइट लगा के जाओ कैसा भी जाओ कुछ अड़चन नहीं आती, कुछ अड़चन नहीं आती।
हम्म। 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 कुछ कुछ अड़चन नहीं है। चलता है आपको अंदर ड्राइवर को पता लगता है कितना चार्ज हुआ कितना नहीं हुआ,
हो कितना सब मीटर में बता देते हैं क्या गाड़ी चार्ज होने के बाद कितना किलोमीटर जाएगी,
आ, कितना किलोमीटर चला है, वो सब चीज़ें आपको ए टू जेड।
स, सब चीज़ दूध गोड़ा करने के लिए गए तो उधर लगे इसको समझती कि कितना किलोमीटर अभी जाएगी, उसका भी कुछ टेंशन नहीं रहता वो अपन गाड़ी जी।
हम्म। अच्छा। हाँ सर, इसमें जैसे ब्रेक मारते हैं हम तो रीजनरेटिव एक ब्रेकिंग होती है, रीजनरेटिव ब्रेकिंग कहते हैं उसको, तो आपने कुछ फील किया है कि उससे थोड़ा रेंज बढ़ता है कुछ, मतलब ब्रेक लगाते हैं तो कुछ ब्रेक वगैरह कैसा गाड़ी का?
हाँ सही। क्या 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 है ना, जब जब अपन गाड़ी चलाते एक्सीलेटर छोड़ दिया तो गाड़ी ऑटोमेटिक चार्जिंग हो जाती है, आणि गाड़ी कंट्रोल भी हो जाती है।
अच्छा अच्छा, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, सर जैसे ये वाली जो गाड़ी है ईवी है, तो सर इसमें आपके बहुत सारे और मेंटेनेंस बच जाते हैं। सर आप बताइए कि जनरली क्या क्या बचता है आपको, क्या क्या आपको लग रहा है?
ये ये गाड़ी में पहले तो यही गाड़ी भी दिया है, इसकी वजह से उनको ऑयल नहीं लगता है, तो ऑयल का पैसा बच गया है।
हाँ। हाँ।
ऑयल देखने से गाड़ी इंजन लॉक होती थी, ड्राइवर कोई ऑयल नहीं देखता था, इसकी वजह से इसको तो टेंशन नहीं है, इंजन लॉक होने का नहीं कुछ टेंशन नहीं, हमारा कुछ ऑयल का वो, वो भी मेंटेनेंस हमारा बच गया है।
हाँ। हम्म। सर जब हम बजाज की बात करते हैं तो मजबूती की बात करते हैं, तो फाइबर नहीं लगाता बजाज अपनी गाड़ी में, मेटल लगाता है। आपको महसूस हुआ है अभी तक कहीं गाड़ी मजबूत है?
मजबूत गाड़ी, एकदम मजबूत, कुछ टेंशन वाले टेंशन वाली चीज़ें नहीं रहेगा, एकदम मजबूत गाड़ी,
अच्छा सर, थैंक यू आपके समय के लिए। तो दोस्तों ये थे दिलीप जी। मेरी बेसिकली मिल्क कलेक्शन का काम है, अप टू 140 किलोमीटर से 140 किलोमीटर तक इनकी गाड़ियाँ जो बजाज मैक्सिमा है, ई टेक ट्वेल्व गाड़ी जो है वो जाती है और लेके आती है वहाँ से, मतलब 70 जाती है 70 आती है मैक्सिमम, मतलब कुछ गाड़ी कम भी जाती है कुछ ज़्यादा भी जाती है। और इनका फीडबैक है, काफ़ी हैप्पी कस्टमर है। सर संतुष्ट है गाड़ी से?
एकदम एकदम।
सर
ये गाड़ी लेने से मैं बहुत आनंदी।
सर एक चीज़ बताइए, जैसे जनरली आ, आपकी गाड़ी और भी लोगों ने देखा होगा, तो क्या कोई और ख़रीदा आपकी गाड़ी देख के?
और ये ये गाड़ी देख के हमारे इधर नज़दीक में हमारा जोड़ीदार है कितना गाड़ी दस दस बारह गाड़ी तो अभी गए इधर।
अच्छा, उन्होंने भी लिया।
हाँ उन, उन्होंने भी लिए ना और बहुत गाड़ी लगती है।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो मतलब आपके गाड़ी देख के उन्होंने ट्रायल लिया या ट्रायल लिया और उधर भी उन्होंने गाड़ी खरीदा।
ट्रायल लिया ना उधर भी गाड़ी।
सर अगर कोई अभी जो देख रहा है जिसको गाड़ी खरीदना है, मतलब बजाज मैक्सिमा खरीदना है उसको, तो खरीद सकता है सर? भरोसा
और खरीद सकते उसमें टेंशन ही नहीं है उसको प्रॉफिट ही प्रॉफिट मिलेगा।
प्रॉफिट मिलेगा।
बहुत।
तो दोस्तों ये है 75 इयर्स का लेगेसी, 75 साल का बजाज का भरोसा कि आज भी वो जब इलेक्ट्रिक में भी आए हैं और कार्गो के साथ में आए तो इतना कुछ एक अच्छा करके दे रहे हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। दिलीप जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय देने के लिए, और आपका समय हमने जो है लिया और आपने भी अच्छी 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 बातें बताई ताकि और भी लोगों को मदद मिलेगी गाड़ियाँ खरीदते टाइम और भी चीज़ें लेने में।
ओके धन्यवाद।
Thank you sir.
Thank.